मूवी के स्टार्ट होते ही हमें एक फैमली दिखाई जाती है जो के एक बीच पर आई थी उस फैमली में टोटल चार लोग थे हस्बिन वाइफ उनकी बड़ी बेटी और उनका एक छोटा सा बेटा उनकी छोटे बेटे का नाम ओली था ओली की सिस्टर अपने फादर के पास आती है जो के रात का खाना बना रहा था रात को वो लोग खाना खाने के बाद कुछ बाते करते हैं और फिर अपने टेंट में सो जाते हैं नेक्स टे ओली की पेरेंट्स उसे गुमाने के लिए कहीं पर ले जा रहे थे वो लोग ओली की सिस्टर को भी साथ आने के लिए बोलते हैं जिस पर ओली की सिस्टर कहती है कि मैं नहीं जा रही मैं यहीं पर रुकूंगी फिर जैसे ही वो लोग वहाँ से जाने लगते हैं उनकी बेटी उन्हें रोक लेती है उनकी एक पिचर क्लिक करने के लिए फिर वो दोनों हस्बंट वाइफ ओली को लेकर वहाँ से चले जाते हैं और उनकी जाने की बाद उनकी बेटी बिलकुल अकेली थी वहाँ पर और तब युस लड़की को वहाँ पर किसी की प्रेजन्स का अहसास होता है वो अपनी आस-पास देखती है, अब अकेला होने की वज़े से उसी डर लगता है इसलिए वो जाकर अपनी गाड़ी में बैट जाती है थोड़ी दिर गुजर जाने की बाद उन लुगों की गाड़ी की पीछे एक और गाड़ी आकर रखती है उस गाड़ी में से एक आदमी निकलता है जिसका नाम जर्मन होता है जर्मन के साथ एक और आदमे भी होता है और वो भी गाड़ी से बाहर आता है और इस आदमी का नाम चोक होता है ओली की सिस्टर अपनी गाड़ी में सो रही होती है और ये दोनों आदमी उस लड़की को देख लेते हैं जर्मन चोक को कहता है कि चलो इसे उठा कर हम अपने साथ ले जाते हैं जिस पर चोक कहता है कि तुमने पिछली बार भी ऐसे ही किया था और फिर तो मैं जेल जाना पड़ा जर्मन कहता है कि उस गलती पर मुझे शर्मिंदगी भी है और मैंने बहुत कुछ सीख भी लिया था उससे लेकिन जर्मन कहता है कि मैं तो फिर भी इस लड़की को उठा कर ले जाऊंगा और इस बार चोक उसकी बात पर एगरी हो जाता है और फिर ये लोग उन लोगों के टैंट की तरफ बढ़ते है ये चेक करने के लिए कि इस लड़की के साथ और कौन है गाड़ी में ओली की सिस्टर जाग जाती है और वो चोक को गाड़ी के बाहर खड़ा हुआ देखती है और घुसे में उसे कहती है कि मेरी गाड़ी से पीछे हटो ये सुनकर चोक थोड़ा सा पीछे हट जाता है लेकिन वो एक बार फिर आगे बढ़ता है ये देखकर ओली की सिस्टर गाड़ी का हॉर्ण बजा देती है इस हॉर्ण की आवाल जर्मन भी सुन लेता है डरते डरते बाहिर आजाती है तब ही वहाँ पर उस लड़की का फादर भी उसे बचाने के लिए आ जाता है जिसे वो लोग मार कर बिहोश कर देते है ओली की मदर उसे टेंट में छोड़ कर उन लोगों की तरफ बढ़ती है ओली की मदर आते ही चोग पर अटेक कर देती है ये देखकर उनकी बेटी मौके का फाइदा उठा कर जान बचा कर वहाँ से भाग जाती है लेकिन जर्मन गोली चला कर उसे रोक लेता है फिर वो ओली की मदर पर गन रख के कहता है कि अगर तुम भागी तो तुम्हारी मा मारी जाएगी ये सुनकर ओली की सिस्टर रुख जाती है फिर वो दोनों उन तीनों की हाथ और मौ बान देते है इसके बाद वो दोनों उस फैमली को जंकल में कहीं पर ले जा रहे थे चोक एक जगा पर बैट कर ओली की सिस्टर का मुबाइल चेक कर रहा होता है और चोक उस पूरी फैमली की पिचर देख लेता है और वो पिचर में ओली को भी देख लेता है जिससे उसे पता चल जाता है कि इस फैमली के साथ एक छोटा बच्चा भी है जोकि मिसिंग है वहाँ पर नहीं है इसलिए चोक वो पिचर जर्मन को भी दिखाता है फिर वो ओली की मदर से उसके बारे में पुछता है कि ये छोटा बच्चा कहाँ पर है ओली का फादर डरते हुए काप रहा था जिससे वो बियर केन नीचे गिर जाती है जर्मन एक बार फिर से वो केन रख देता है और चोक एक बार फिर से निशाना लगाने लगता है ओली का फादर एक बार फिर से डरते हुए काप रहा था जिससे वो केन एक बार फिर से गिर जाती है लेकिन इस बार गुस्से में आकर चोक उसके सर पर ही शूट कर देता है फिर सेम ऐसा ही वो ओले की मदर के साथ भी करते हैं वो उसके सर पर भी बियर केन रखतेते हैं और इस बार चोक की जगा जर्मन निशाना लगाता है और लास्ट में जर्मन ओली की मदर को शूट कर देता है लेकिन वहाँ से जाते हुए वो ओली की सिस्टर को भी शूट करके मार डालते है वो दोनों अब ओली को लेने के लिए उनके टेंट में आते हैं लेकिन ओली टेंट से निकल कर रोते रोते ही कहीं पर चला गया था फिर तीन दिन बाद एक कपल उसी बीच पर आता है वो दिखते हैं कि ये जगा काफी खुबसूरत है इसलिए वो काफी खुश होते हैं वो लोक ओली के टेंट से कुछ दूरी के फासली पर ही खड़े हुए थे और थोड़ी की दिर बाद वो अपना टेंट भी वहाँ पर लगा लेते हैं असल में इन दोनों की नई-नई शादी हुई थी इसलिए वो अपना टाइम स्पेंट करने के लिए यहाँ पर आये थी उस कपल में लड़की का नाम सैम होता है सैम जो की अकीली ही बैठी होती है और सैम उन लोगों के टेंट की तरफ देखती है सैम देखती है कि वहाँ पर भी एक फैमली है जो थोड़ी दिर तक महाँ पर आ जाएगी लेकिन उसे क्या पता था कि वो पूरी फैमली तो मारी जा चुकी है सैम का हस्बेंट आग जलाने के लिए लकडियां जमा कर रहा था और इस बिच उसे वहाँ पर एक छोटे से बच्चे की कैप मिलती है फिर जैसे ही रात होती है सैम और उसका हस्बेंट आग जला लेते हैं और बाते करने लगती है नेक्स मॉर्निंग जब सैम की आँख खुलती है तो वो फिर से उन लोगों के टेंट की तरफ देखती है वो सोच रही थी कि शायर यहाँ पर रहने वाली फैमिली अब वापिस आ चुकी होगी इसलिए वो चेक करने के लिए टेंट की तरफ बढ़ती है जब सैम टेंट के अंदर देखती है तो वो अपने हस्बेंट को भी बुलाती है वहाँ पर सैम अपने हस्बेंट को टेंट कोल कर दिखाती है और उसे कहती है कि यहाँ पर जरूर कुछ ना कुछ हुआ है क्योंकि उनके टेंट में समान इधर उधर बिखरा हुआ था वो डिसाइड करते हैं कि इस बारे में वो पुलिस को इनफॉर्म करेंगे लेकिन उनकी गाड़ी का एक टायर पंचर हो गया था तब सैम का हस्बेंट गाड़ी का टायर चेंज करने लगता है लेकिन तब ही उसे सैम के चिलाने की आवासे आती है इसलिए वो सैम की तरफ बागता है सैम अपने हस्बेंट को जमीन पर पड़ा हुआ ओली दिखाती है और ओली की उन लोगों ने काफी बुरी हालत कर दी थी सैम का हस्बेंट चेक करता है तो उसे पता चलता है कि ओली जिन्दा है तब वो लोग ओली को उठा लेते हैं और वहाँ से जाने लगते हैं फिर वो दोनों डिसाइड करते हैं कि वो इस बच्चे के पेरेंट्स को भी ढूंडेंगे अभी वो बस वहाँ से जाने ही लगते हैं कि वहाँ पर चोक आ जाता है तब वो लोग चोक को भी ओली दिखाते हैं क्योंकि उन्होंने ओली को गाड़ी में रखा हुआ था वो दोनों चोक से हेल्प मांगते हैं ताकि ओली को जल से जल्द हॉस्पिटल लेकर जाया जाए जिस पर चोक उन्हें समझाता है कि तुमें फिकर करने के कोई जरूरत नहीं है क्योंकि इसके पेरंट्स यहीं पर होंगे आसपास होंगे और क्या पता वो किसी मुश्किल में फसे हों और हम जितनी जल्दी हो सके उन्हें ढूंड लेंगे सेम का हैस्पन चोक को कहता है कि अगर इसके पेरंट्स मुश्किल में होंगे तो हमें उनकी help करने चाहिए फिर चोक अपने गाड़ी से gun ले लेता है और तब चोक और सैम का husband उस बच्चे के parents को ढूरने के लिए वहाँ से चल पड़ते हैं अब क्योंकि ओली का खयाल रखने के लिए वहाँ पर सैम अकेली रह जाती है इसके बाद सैम जाकर गाड़ी में बैठ जाती है जहाँ पर सैम को एक knife मिलता है सैम दिखती है कि वो चोटा बच्चा गाड़ी में बिल्कुल आराम से सो रहा है हम दिखती है कि चोक सैम के husband को उस जगह पर ले आया था जहाँ पर उन दोनों ने उस family को torture किया था उन्हें मारा था लेकिन चोक देखता है कि वहाँ पर ओली की मदर की डड़ बाड़ी नहीं है इस बात से वो काफी हैरान रह जाता है क्योंकि वो जानता था कि ओली की मदर अगर यहाँ पर नहीं है और बहुत जल्द उन्हें ओली की मदर मिल भी जाती है सैम का husband ओली की मदर की ऐसी हालत देखकर उसके पास जाता है जिसकी अभी थोड़ी बहुत सांसे बागी थी लिकिन तबी चोक ओली की मदर को शूट करके मार डालता है ये देखकर सैम का हस्बेंट बूरी तरह डर जाता है जिस पर चोक कहता है कि ये क्या ? तुम्थे डर गई ? मैं तो तुम्हें बहुत बहादृ समझ रहा था सैम का हस्बेंट उसे डरते हुए पूछता है कि क्या तुम मुझे भी शूट करके मार डालोगे ? जिस पर चोक कहता है कि नहीं, बिल्कुल भी नहीं, मैं तुम्हें इतनी असान मौतों नहीं देने वाला, बलकि मैं तुम्हारा पुरा हाल करूँगा, और फिर तुम्हें धर्पा-धर्पा कर मारूँगा, यह बात सुनकर सैम का हिस्बेंड और ज्यादर डर जाता है, तब चोक सैम की हस्बेंड के पास आता है, और उसे कहता है कि जिल्दी उठो चलो यहां से, फिर सैम का हस्बेंड चोक को पुष करके वहां से भाग जाता है, तब चोक भी उसके पीछे पीछे भागता है, दूसरी तरफ जर्मन सैम के पास आ जाता है, जहां पर सैम उसे सारी ब और खुद ही दरौजा खूलने की जोशिक करता है। लेकिन तभी सैम उसी नाइफ से जर्मन का हाथ कार देती है। जिससे जर्मन को काफी चछोट लगती है और वो अपना खून रोकने की कोशिक करता है। जहां पर सैमों को देखकर औली को ले कर वहाँ से भाग जाती है। जर्मन जब सेम को भागता हुआ देखता है तो वो अपने डॉक को सेम के पीछे लगा देता है सेम का हिस्पिन भागते भागते एक जगह पर आकर छुप जाता है और चोक भी वही आसपास था उसे डून रहा था तबी अचानक से चोक को कोई भागता हुआ दिखाई देता है और वो जल्दी से उसी तरफ शूट कर देता है और अब चोक उसी तरफ बढ़ता है जहां पर कोई भाग रहा था जहां पर उसने गोली चलाई थी चोक वहाँ पर आकर देखता है कि जिस पर उसने गोली चलाई है वो कोई ओर नहीं बलके जर्मन था जो गोली लगने की वज़ा से दड़ से चिला रहा था गोली मारने पर चोक जर्मन से माफी मांग रहा होता है कि तब ही उसे ओली की रोने की आवाज सुनाई देती है और फिर चोक सैम को देख लेता है और वो आइस्ता आइस्ता उसकी तरफ आकर उसे पकड़ लेता है और चोक सैम को गन पॉइंट पर लेकर जर्मन के पास आता है और वो सैम से ओली को ले लेता है और उसे जमीन पर रख देता है फिर चोक जर्मन को शूट करके उसे मार डालता है क्योंकि गोले लगने की वज़े से जर्मन बहुत ज़्यदा तकलीफ में था और चोक उसे तकलीफ में नहीं देख सकता था प immersion सेम को गाड़े में बिठाकर वहाँ से जाने लगता है लेकिन सेम जोर से गाड़े का स्टेरिंग हिला देती है जिसे गाड़े का बैलंस खराब हो जाता है और वो एक ट्री से जाकर टकराती है दूसरी दरफ वहाँ पर साम का हैस्बंट पुलीस ले आया था और पुलिस अब चोक के गाड़ी की तरफ बढ़ रही थी लेकिन चोक दूर से ही उन पर गोलियां चलाने लगता है तब सैम का हस्बेंट के देख कर जल्दी से गाड़ी स्टार्ट करने लगता है लेकिन चोक उसकी बाजू पर गोली मारता है फिर चोक पुलिस की गाड़ी में उन दोनों हस्बंट वाइफ यानि सैम और उसके हस्बंट को प्रिजनर बना लेता है और वो गाड़ी सैम चला रही थी और उन लोगों के पीछे चोक बैठा हुआ था गन लेकर चोक वहाँ से भागना चाता था लेकिन सैम जोके तेस पेट में गाड़ी चला कर उसे पलटने की कोशिश करती है जिससे गाड़ी पलटने की बाद फिर से सीधी हो जाती है इस वज़े से वो तीनों ही इंजर्ड हो जाते है उन लोगों में से पहले चोग गाड़ी से बाहिर आता है जो के काफ़े इंजर्ड हो गया था इसकी बाद सैम गाड़ी से बाहिर आती है और वो एक पत्थर से चोग के सर को क्रश कर देती है इसके बाद सैम एक हॉस्पिटल में आँखे खोलती है फिर वहां से उठकर सैम अपने हेस्पिटल के पास जाती है क्योंकि उसका हेस्पिटल भी उसे हॉस्पिटल में था जो बच गया था लेकिन वो काफी इंजर्ड था अब सैम ओली के बारे में सोचती है ओली भी बच गया था और उसे जर्मन के डॉग ने बचाया था सैम सोचती है कि अब वो इस बच्चे को अडॉप्ट कर लेगी और इसी के साथ ही ये मोवी यहीं पर एंड हो जाती है थैंक्यू फॉर वाचिंग